नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with suman rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ पालक और अंडे से बनी एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और इतनी टेस्टी बनती है कि आप खुद सोचेंगे कि पालक भी कभी इतना टेस्टी लग सकता है। इतनी टेस्टी बनती है ये, तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल में छः उबले हुए अंडे ले लिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक अंडे को लेंगे और एक फोर्क लेंगे और फोर्क से हम अंडे के ऊपर छेद कर लेंगे। तो इस तरीके से सारे अंडों के ऊपर आपको छेद कर लेना है। तो चारों तरफ मैंने इसके इस तरह से छेद कर लिया है। अब सेम इसी तरीके से मैं बाकी अंडों के ऊपर भी छेद कर लूँगी। ऐसा करने से क्या होता है, जो मसाला है वो अंडों के अंदर तक जा पाता है और अंडे बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से आप कर लें। तो देखिए मैंने सारे अंडों के ऊपर छेद कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस पर कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और एक चौथाई छोटी चम्मच इस पर हम नमक डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच ही हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो इन सारे मसालों को आप इसके ऊपर डाल दें। अब आपको एक चम्मच को लेना है और इन सारे अंडों के ऊपर ये जो मसाले हमने लगाए हैं ये अच्छे से लगा लेने हैं। इनको कोट कर लेना है अच्छे से मसालों के साथ। तो इस तरीके से हम इन्हें कोट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने सारे अंडों के ऊपर मसाले अच्छे से लगा लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इन्हें 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये मसालों में अच्छे से मैरिनेट हो सके। अब देखिए मैंने यहाँ पर एक प्लेट में पालक ले लिया है। ये पूरा 300 ग्राम पालक है जिसे मैंने 3 से 4 बार अच्छे से धो लिया था। उसके बाद मैंने इसे काट लिया है मोटा मोटा, ज़्यादा पतला काटने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इस पालक को पीसेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा मिक्सर जार ले लिया है। इस जार के अंदर आपको पालक को डाल लेना है। तो ये पालक हम इसमें डाल देते हैं। तो पूरा पालक तो इसमें आएगा नहीं, आधा ही आ पाएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो मैंने 30 ml जितना इसमें पानी डाला है और इसे अब आपको अच्छे से पीस करके पेस्ट बना लेना है। तो देखिए मैंने इसे यहाँ पर पीस लिया है। आप देख सकते हैं एकदम बारीक पीसा है मैंने इसे। इसमें बिल्कुल भी आपको पत्ते नज़र नहीं आ रहे होंगे पालक के। तो बिल्कुल इसी तरीके से हम जो बाकी बचा हुआ पालक है ना उसे भी पीस लेंगे। तो इसी जार में हम बाकी पालक को भी डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सारा पालक डाल लिया है। अब थोड़ा सा आप इसमें पानी डाल लें पीसने के लिए, ज़्यादा नहीं डालना है पानी। और इसे भी मैंने पीस लिया है तो इसे हम इस बोल के अंदर डाल लेते हैं। तो ये सारा पेस्ट मैंने इसमें डाल लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक पीसा है मैंने इसे, मोटा मोटा नहीं पीसना है बिल्कुल भी, एक भी पत्ता नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। तो इसे साइड में रख देते हैं। अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें हम डाल देंगे चार बड़े चम्मच तेल। और जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसके अंदर डालेंगे अंडे। तो इन अंडों को भी पंद्रह मिनट हो गई है। तो एक एक करके हम ये अंडे तेल में डाल देते हैं। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि ज़्यादा गर्म होगा तो इसके अंडे जैसे डालते हैं तो छींटे उठते हैं, तो ये छींटे हमारे ऊपर लग सकते हैं। तो इस तरीके से धीरे धीरे आप अंडों को चलाते हुए चारों तरफ अच्छे से फ्राई कर लें।
तो इन अंडों को हम इस तरह से लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो आप इन्हें क्या करें, इस तरह से बीच बीच में चलाते रहें ताकि जो अंडे हैं वो हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो सके। तो अब आप देख सकते हैं अंडों का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, ये धीरे धीरे फ्राई होना शुरू हो गए हैं और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो ये देखिए मैंने अंडों को अच्छे से फ्राई कर लिया है और इनमें बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। तो अब अंडों को हम बाहर निकाल लेते हैं, फ्लेम को हम बंद कर देंगे अभी। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ये। तो सारे अंडों को आप एक प्लेट में निकाल लें। अब फ्लेम को वापस से ऑन कर देंगे और इसी तेल के अंदर हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। तो एक छोटा चम्मच जीरा डाल दें आप इसके अंदर और जीरे को थोड़ा सा पकने के बाद इसमें हम डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च। लाल मिर्च और जीरे को हम पाँच सेकंड के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे प्याज। तो एक बड़ा साइज़ का मैंने प्याज लिया है जिसे छोटा छोटा काट लिया है, ये डाल दें आप इसके अंदर। और प्याज को अब आपको लगातार चलाते हुए हल्का सा पका लेना है, ज़्यादा लाल नहीं करना है, लो मीडियम फ्लेम पर ही इसे आपको पकाना है। तो देखिए मैंने प्याज को थोड़ा सा पका लिया है, हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसके अंदर डालेंगे अदरक और लहसुन। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है जिसे मोटा मोटा कूट लिया था मैंने। तो इस अदरक लहसुन को भी अच्छे से मिला दें आप प्याज के अंदर और एक मिनट के लिए पका लें। तो देखिए मैंने प्याज अदरक लहसुन को पका लिया है एक मिनट और। अब आप देख सकते हैं प्याज है वो हल्के लाल हो चुके हैं। तो इस टाइम पे हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। तो ये टमाटर डाल दिए हैं मैंने इसके अंदर। अब टमाटर को भी आपको लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर ही एक मिनट के लिए पका लेना है। टमाटर को एक मिनट पका लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हाफ टी स्पून डाल दें हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून डालेंगे इसमें हम धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अब इन सारे मसालों को हम प्याज टमाटर के अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरह से आप इन्हें अच्छे से मिला लें। तो देखिए मसाले मिक्स हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, गैस को बिल्कुल कम कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे हम ढक करके दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये सारे मसाले अच्छे से पक जाएं और जो हमारे टमाटर हैं वो भी अच्छे से गल जाएं। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं। तो अब आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा इसमें कलर आ गया है और सारे मसाले भी पक गए हैं और टमाटर भी जो हैं अच्छे से गल गए हैं, आप देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर जो हमने पालक की प्योरी बनाई थी ना, वो सारी प्योरी डाल देंगे। तो ये सारा पीसा हुआ पालक डाल दें आप इसके अंदर। अब पालक को आपको अच्छे से सारे मसालों के अंदर मिलाना है। अभी ये पालक आपको बहुत ही गहरे रंग का लग रहा होगा, बिल्कुल डार्क ग्रीन कलर का लग रहा है, पर जैसे जैसे ये पालक पकता जाएगा इसका कलर जो है वो मेहंदी कलर का हो जाएगा, जिस तरह से मेहंदी होती है ना।
तो इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे ढक देंगे। तो ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर और ढक्कन लगा करके लो मीडियम फ्लेम पर इसे आपको कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। पालक को पकते हुए पूरे पाँच मिनट हो गए हैं तो इसे चेक करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं जो पालक है उसका कलर बिल्कुल मेहंदी कलर का हो गया है, काफ़ी डार्क हो गया है। तो जब पालक पक जाता है तो उसका कलर इस तरीके से दिखने लगता है, आप देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे अंडे। तो जो अंडे हमने फ्राई करके रखे थे ना, वो सारे अंडे आपको इसमें डाल देना है। तो एक एक करके मैं सारे अंडे इसमें डाल देती हूँ, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डाल दें इसमें नमक, जो कि हमने अभी तक नहीं डाला था। स्वाद अनुसार डालना है आपको इसमें नमक। और अब डाल देंगे इसमें हम एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला। तो ये गरम मसाला डाल दिया है। अब इन दोनों को हम अंडा और पालक के अंदर अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे और बहुत ही अच्छी लगती है ये रेसिपी। मतलब पालक कभी इतना टेस्टी लग सकता है, मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था। बहुत ही टेस्टी लगता है, ट्राई ज़रूर करना इसे आप। तो ये अच्छे से मिला लिया है। अब इस फिर से हम इसे ढक देंगे और ढक करके इसे हम दो मिनट के लिए पकाएंगे लो मीडियम फ्लेम पर, क्योंकि पालक और अंडे दोनों ही पके हुए हैं। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं, अब इसे हम चेक करते हैं। तो ये देखिए आप, जो हमारी anda palak curry है वो बन करके एकदम रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी डिलीशियस लग रही है ये, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।